सर्वत्र जितने भी कर्म हो रहे हैं वो ये तीनों गुणों के कारण हो रहे हैं सतो गुण रजो गुण तमो एहंकार भी मूडात्मा लेकिन एहंकार के कारण ये मूर्ख व्यक्ति ये सोचता है कि करता हम इतिमन थे, कि करता मैं हूँ, मैंने किया, मैंने बिल्डिंग बनाई, मैंने ये किया, मैंने वो किया, बड़ी बड़ी बात है, फैकता रहता है सारे दिन, करता हम इतिमन, एहंकार के कारण, एहंकार भी मूडात्मा, करता हम इतिमन थे, मैं करता हूँ, ऐसे सोचता इसमें लॉस होता है उसको नुक्सान होता है एहंकार उसको लॉस मिले जाता है मैं मैं सारी जिन्दकी करता है भगवान स्री कुर्शनिया पर उसी बात को कह रहें कि तुम अकेले कुछ नहीं कर सकते पहले तो खुद अपने लिए बोल रहें कि देवम चैवात्र पंच्वम देव यानि परमेश्वर परमेश्वर की इच्छा के बिना कुछ नहीं होता परमेश्वर यानि परमात्मा सब के इर्दे में है इश्वरा सर्वभूतानाम हिर्दे से अर्जुन तिष्ठदी यह रूढ़ान यह माया के बने हुए शरीर में बैठ करके इश्वर सब के इर्दे में सेंटर में बैठ के और सभी जीवों को سभी प्राणियों को ब्रामियन नहीं ट्रेवलिंग यात्र करवाता है जो जहाँ जाना चाहता है उसको वहाई पहुचा देता है सब की चपून करते हैं बवाल ब्रामियन सर्व भूतानी यंत्रारूडानी माया यह बहुत एक शरीर में माया के बनी हुई शरीर में बैठ करके यंत्रारूडानी आरूडो करके यह यंत्र है जंत्र जिसको बोलते हैं गले में मानते हैं जंत्र किसी तंत्र में मंत्र फूख दो तो जंत्र बन जाता है तो यह भगवान ने फूख मारी यह सरीर पैदा हो गया अभी इसमें खुद बैठें इश्वराह सर्वभूतानाम हिर्देशे अर्जुन्तिष्टती सभी भूत प्राणियों के हिर्दे में बहगवान बिराज माने हिर्देशे सेंट्र में सबकी आत्मा के अंदर परमात्मा है यह कभी नहीं भूलो बच्चा छह मेने तक पेट में गर्ब में गरवाश है उपनीशत के वाके अच्छेतन रहता है तो होश में नहीं होता है लगे साथ मेने में जैसे ही परमात्मा प्रवेश करते हैं तो वो लात मारने लगता है मा कहती है देखो बच्चा इदर लात मार रहा है कुल बला रहा है अंदर होश में आ जाता है बच्चा हम होश में ही तब रहते हैं जब परमात्मा के साथ रहते हैं वरना मूर्चित रहते हैं नर नाचे मरकट की नाईं जाए नचाए राम गुसाईं ये नर यारे मरकट यानि बांदर बंदर नर तुल सिदाजी महाराज ने कहा है कि ये नर है वो बंदर की तरह नासता है क्यों नासता है अपनी इचाओं को पूरा करने ले नचाने वाले राम है दूसरा कोई नी ब्रामियन सरव भूतानी यंत्रार उड़ानी माया ये माया के बने हुए यंत्र में बैठ करके भगवान इस जीव को ब्रामियन यात्रा करवाते हैं, जीवन की यात्रा, जिसके जैसे इच्छा होते हैं, उन्ही इच्छा को पूर्ण करने हैं, उसको उधरी ले जाते हैं, जिसके जैसे मनो कामना, वैसी पूर्ण करने के लिए वो आगे बढ़ जाते हैं, लो भाया, तुमारी ये इच्चा है, तुम ये इच्चा पूर्ण करो, ब्रामिन, इसलिए भगवान का होना जरूरी है, कोई कर्म उनकी सैंक्शन के बिना कोई कर्म नहीं होता, फिर अधिश्टानम हमारा एक शरीर होना चाहिए, जिससे कर्म होत हम उनके अंडर में काम करते हैं, वरकर अपने आपको समझना जाए कि हम वरकर हैं, करणम, ये दसों इंद्रिया, इनके बिना कैसे कर्म करोगे, पाव नहीं हो, हाथ नहीं हो, तो कैसे कर्म करोगे, नहीं कर सकते, इसलिए पांच प्रकार के यहां पर चीज जों का भगवा अपने आपको कहा है, इसमें पांच वे नंबर पर स्वेम अपने आपको कहा है, देव, एक देव, इश्वर की स्विकृति के बिना कर्मनी होता, ये आज समय का अभावने कारण, यहां पर विराम देंगे, लेकिन अगले सस्तंग में इसको पूर्ण तया, खुला सा करके बोला यागा, तो अग्या मंतूं येगो पाल.